हालो दोस्तो नमस्कार श्टडी पोर्टल में आप सबका स्वागत है दोस्तो आज एक ऐसी ख़बर आई है जिसको देख करके सुनकर के आप बहुँ ज़्यादा खुश होंगे क्योंकि लंबे समय से सीटेट के वामले में एक रहश्य बना हुआ था हाला कि एक बार पहले भी बोर्ड का डिसीजन आया था कि सीटेट को लाइफ टाइम कर दिया जाए जोकि एक बार किसी बच्चे न अगर सीटेट का एकजाम पास कर दिया तो उसको अपने जिंदगी में दोबारा सीटेट नहीं करना पड़े लेकिन बाद में फिर ये मामला आटक गया और अब जाकर के सरकार के तरफ से इसको हरी जंडी दे दी गई है सीटेट के लिए धमा का कबर है वैलेडिटी लाइफ टाइम कर दी गई है अब अगर आपने जिंदगी में एक बार सीटेट का एकजाम पास कर दिया लेवल वन हो या लेवल टू हो तो उस आप आपके लिए रहेगा तो आएए पूरी डिटेल देखते हैं डिटेल से पहले आप एक प्रीज बता दूं कि हम लोग ओल ओवर इंडिया में सीटेट बी एसचवी के वी एस एनवी एस योजी सीनेट सभी टीचिंग जाम के नोट्स प्रवाइड करते हैं और अगर लेंग्विज बन का पैड़ागोजी, लेंग्विज टू, लेंग्विज टू का पैड़ागोजी, चाल डेवलप्मेंट पैड़ागोजी, पी आर्टी में एवी एस और मैथ और एवी एस मैथ का पैड़ागोजी, और टीजी टी में एसस्टी और एसस्टी का पैड़ाग चाहिए एक न्यूज देखी मैं आपको दिखाता हूँ शिक्षा मंत्राल्य शिक्षक पातरता परिक्षा TET योगता परमान पत्र की व्यद्यता आउधी आज इवन कर दी गई है शिक्षक पातरता परिक्षा पर सरकार का बड़ा फैंसला आ गया है देश भर के अंदर ये कबरे कापी लंबे समय से आ रही थी के होगा या नहीं होगा अब आप लोग इसकी डिटेल देख लिजिए पूरी न्यूज मैं आपको दिखा देता हूँ यह तो मैंने कटिंग दि समय समय पर देते रहेंगे तो आईए एक बर डिटेल दिखा देता हूँ आपको ताकि आपको आइडिया लग जाए कि कहां से यह खबर हम लोगों को मिली है यह देखिए यह ट्वीटर हैंडल है अमर जॉला का इसके उपर लिखा हुआ साप साप कि शिक्षा मंत्रैले के आउधी आजीवन कर दी गई है अब डिटेल में देख लीजिए साथ सालती पहले अब इसको यहां देखिए मैं थोड़ा से इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे केंद्रिये शिक्षा मंत्रैले ने बड़ा फैंसरा लेते हुए शिक्षक पात पहले की तारिक एक जनवरी 2011 से लागो किया गया है यानि जिनोंने एक जनवरी 2011 से सीटेट पास किया था उन सब की अप लाइफ टाइम यह हो जाएगी यानि कि इन पिछले सालों में जिनके भी परमान पत्रों के अवधी पूरी हो चुकी है वे भी शिक्षक प्रिक्षा बर्ति प्रिक्षां के लिए पात्र होंगे यानि जिनकी फ्रिक्षा प्रिक्षा में बाग लेने कि आउसकता नहीं है केद्री सिक्षा मंत्रार ने कहा कि संबंदित राज्ये केतर सासित परदेश उन उमिद्वारों को नए टैट प्रमान पत्तर जारी करें और जारी करने के लिए आप से कारवाई करें जिनकी आउधी जिनकी साथ वर्ष की आउधी पहले समापते हो चुकी है यह चीज आपको धान में देखनी है इधर डॉक्टर रमेश पोकरियाल जी का आप लोग देखेंगे डॉक्टर रमेश पोकरियाल दी डॉक्टर रमेश पोकरियाल निसंक जी ने आपर ट्वीट किया है उनका भी ट्वीट आप देख सकते हैं तीन जुन दोहजार इकी साज का वैलेडिटी पिर्ड ओफ ट्रैट क्वालिपाइंग साटिफिकेट यहां पर भी आप लोगों को साफ साफ दिख रहा है तो यानि पूरी डिटेल के साथ हम आप लोगों को यह नूज देते हैं ताकि आप लोगों में किसी परकार का डाउट ना रहे तो वीडियो कैसे लगी यह बताईए और सीट आट आपका आने वाला दिसंबर से पहले- पहले सीट आट हो जाएगा उसके लिए तयारी कर लेजिए जिसका नहीं हुआ है फटाफट जल्दी मेनत कीजिए धन्यवाद